अब खबरें देखना हुआ और आसान, बस करना है एक छोटा सा काम, सब्सक्राइब करें NEWS 21 चैनल और बेल आइकन दबाएं।
नमस्कार, आप देख रहे हैं NEWS 21, मैं हूं आपके साथ हर्षदा। Bikaner और Ajmer के सरकारी बीएड कॉलेजेस पर national council for teacher education की मान्यता समाप्त करने की धमकी मंडरा रही है। आपको बता दें, राजस्थान में लगभग साढ़े तीन सौ बीएड कॉलेज हैं, जिनमें हर साल करीब तेरह हजार छात्र शिक्षक बनने के लिए पढ़ाई करते हैं। Bikaner और Ajmer के इन दो सरकारी कॉलेजेस को आईएएससी भी कहा जाता है और इनकी बीएड और एमएड की मान्यता पर संकट के बादल लगातार मंडरा रहे हैं। आपको बताते चलें कि एनसीटीई द्वारा मान्यता समाप्त करने की संभावना से छात्रों के भविष्य पर गंभीर प्रश्न चिन्ह लग गया है।
दोस्तों नमस्कार, मैं संजीव पाराशर। दोस्तों आज 5 सितंबर है, शिक्षक दिवस। सभी शिक्षकों को NEWS 21 और संजीव पाराशर की तरफ से बहुत बहुत तहे दिल से बधाई हो। दोस्तों शिक्षकों का सम्मान आज 5 सितंबर को सामाजिक संस्थाएं और प्रशासन द्वारा किया जाता है और हो भी क्यों ना दोस्तों, शिक्षक ही एक उत्कृष्ट समाज की नींव रखते हैं और शिक्षक ही समाज का भविष्य तय करते हैं। दोस्तों मीडिया भी एक बहुत बड़ा स्तंभ है समाज के और प्रशासन के बीच में एक कड़ी स्थापित करने का, एक संबंध स्थापित करने का। यूं कहें कि प्रशासन द्वारा कोई भी चीज अगर अनदेखी की जाती है जो कि आम जनता के लिए फायदेमंद हो या आम जनता कुछ भी चाहती है जिस पे प्रशासन ध्यान ना दे रहा हो, तो मीडिया एक ऐसा प्लेटफॉर्म बनाता है जिससे दोनों को ही फायदा होता है। मैं आज इसी संदर्भ में एक बात आप लोगों से करने जा रहा हूं कि मैं Bikaner का निवासी हूं और Bikaner का नाम जैसे ही आम जनमानस के दिमाग में आता है तो Bikaner की उच्च जो है वो शिक्षण संस्थाएं एक ऐसी पिक्चर प्रस्तुत करती हैं कि Bikaner पढ़ाई के हिसाब से बहुत सालों से एक उन्नत शिक्षण संस्था अपनी एक जगह, एक अन्य मुकाम रखता है। Bikaner में पुराना मेडिकल कॉलेज, Bikaner में वेटनरी कॉलेज, राजा गंगा सिंह यूनिवर्सिटी और एमबीए कॉलेज, इंजीनियरिंग कॉलेज, सब कुछ, सब तरह की हायर एजुकेशन की सुविधाएं अवेलेबल हैं। एक Bikaner का एक और जो सबसे बड़ा जो आईएएससी, आप आईएएससी कह लीजिए, आप टीटी कॉलेज कह लीजिए, आप जो है उसको राधा कृष्णन संस्थान कह लीजिए, कुछ भी कह लीजिए, लेकिन वो एक ऐसा सिरमौर है Bikaner की शिक्षण संस्थाओं में कि आज शिक्षक दिवस पर मैं इस बात को इसलिए आपसे बात कर रहा हूं कि इस शिक्षण संस्थाओं द्वारा, आईएएससी द्वारा हजारों शिक्षक अभी तक तैयार हो चुके हैं और वो देश प्रदेश में Bikaner के साथ साथ में इस जो आप सतत शिक्षा का अभियान है उसको भी चला रहे हैं और Bikaner का नाम रोशन कर रहे हैं। लेकिन आज जो आईएएससी है आज एक ऐसे मुकाम पर पहुंच गया है कि जहां पर आईएएससी अपना अस्तित्व खोता जा रहा है और यूं कह लीजिए कि आईएएस आज जो है खत्म होने की कगार पर है।
ये कोई, मैं ऐसी आपसे जो है कोई अनचाही बात नहीं कर रहा हूं, ये आज की बात नहीं है। सन 2016 में जो एनसीटी है, जो कि पूरे बीएड और एमएड कॉलेज की जो रेगुलेशन को, अथॉरिटी को मेंटेन करती है और उनको सभी कॉलेजेस, बीएड कॉलेजेस को एनसीटी के नॉर्म्स के हिसाब से काम करना पड़ता है और एनसीटी इनकी गवर्निंग बॉडी है, यूं कह लीजिए। तो 2016 में एक एनसीटी द्वारा एक इस तरह की आस्किंग क्वेश्चन पूछा गया Bikaner आईएएससी को कि आप ये ये क्वेश्चंस हैं, इन इनका जवाब दीजिए, ताकि जो सुविधा सुविधाएं हैं आईएएससी में या जिस तरह से वो फंक्शन कर रहा है वो एनसीटी को पता हो और एनसीटी उनके बारे में जानकार हो। और डेफिनेटली कोई भी अगर संस्था अप्रूवल देती है, कोई भी संस्था जो कि अथॉरिटी होती है, उसको ये जानने का हक है कि जो संस्था काम कर रही है उसका स्टैंडर्ड क्या है और उसके द्वारा पढ़ने वाले बच्चों को सुविधा मिल रही है कि नहीं मिल रही है। तो ये कहानी शुरू होती है 2016 से। एनसीटी ने 2016 में आईएएससी को एक पत्र लिखा और उसमें चार पांच बिंदुओं की जानकारी मांगी। आपको जानकर के आश्चर्य होगा कि एनसीटी के द्वारा बार बार साल में दो बार भी पूछने पर, आस्किंग करने पर इस संस्था के द्वारा कोई जवाब उन पांच क्वेश्चंस का नहीं दिया गया। ये पांच क्वेश्चन कोई टिपिकल नहीं थे, बड़े सिंपल सी क्वेश्चंस थे। जिन पांच क्वेश्चंस के बारे में पूछा गया था वो ये था कि बिल्डिंग जो है, जो आईएससी जहां कंडक्ट हो रही है, उस बिल्डिंग का अथॉरिटी इनके पास है या नहीं है, वो बिल्डिंग जो है अकॉर्डिंग टू आईएससी नॉर्म से काम कर रही है कि नहीं है, उस बिल्डिंग को संचालित करने के लिए क्या इनके पास में अप्रूवल है कि नहीं है। और एक जो लास्ट क्वेश्चन आईएससी से पूछा गया एनसीटी द्वारा, वो ये पूछा गया क्या बीएड कॉलेज और एमएड कॉलेज में एमएड की क्लासेस को पढ़ाने के लिए एनसीटी के रूल्स के हिसाब से क्वालिफाइड टीचर हैं कि नहीं हैं, अगर हैं तो उनके बारे में बताया जाए और उनका अनुमोदन जो है अधिकारियों के द्वारा करवा करके भेजा जाए। तो ये बात 16 से शुरू हुई और हर साल दो नोटिस जो है वो उनको दिए जाते, आस्किंग की जाती, लेकिन प्रशासन जो है वो बहुत बहुत दूर की बात है, कॉलेज प्रशासन द्वारा, संस्था के द्वारा इनका कोई जवाब नहीं दिया गया और इनको ठंडे बस्ते में डाल दिया गया। सन 2018 में एनसीटी ने फिर एक जो है वो ऑर्डर इशू किया और फिर एक जो है इनसे पूछा कि साहब अब तो जो है वो आप शो कॉज नोटिस कह लीजिए कि आप इसका जवाब दीजिए, ये क्वेश्चन आपके पास में इतने लंबे टाइम से पेंडिंग पड़े हैं। 18 में भी कोई जवाब नहीं दिया गया। 20 में फिर एनसीटी ने डिसाइड किया कि अब अति हो गई है, अब हमें इनसे कुछ ना कुछ ऐसी कॉन्क्रीट पूछना चाहिए कि ये छह क्वेश्चंस हैं, आप इनका जवाब दीजिए, नहीं तो हम आगे फर्दर एक्शन लेंगे और शो कॉज नोटिस वापस भेजेंगे। और 2021 में एनसीटी ने शो कॉज नोटिस का जो जवाब संस्था से मांगा उसकी एक कॉपी गवर्नमेंट ऑफ राजस्थान को भी कर दी। तो ये सब चीजें चलती रही। 2022 में भी इन लोगों ने कोई जवाब नहीं दिया। जनवरी 2022 में एनसीटी ने इस कॉलेज की मान्यता को बीएड के लिए दो साल के पाठ्यक्रम को रद्द कर दिया।
अब देखिए कि एक तरफ तो बच्चे जो है वो बीएड के कॉलेज में एडमिशन लिए हुए होते हैं और एक तरफ वो मान्यता रद्द हो जाती है। किसी तरह से संस्था ने ये सारी जानकारी जो पांच प्रपत्र माने गए थे इन जानकारियों के, उनके चार के आंसर दिए और पांचवा जो कि बहुत इंपॉर्टेंट था कि क्या कॉलेज के पास में जो शिक्षक हैं जो इन बीएड और एमएड की क्लासेस को पढ़ा रहे हैं उनके पास में एनसीटी के नॉर्म्स के हिसाब से शिक्षा है या नहीं है, उनका क्रमवार जो उनका टाइम टेबल है वो भेजने का था। तो उसके लिए उन्होंने कहा कि सब जो है हम लोगों को ये ये टीचर्स जो है इस इस विषय के हिसाब से चाहिए और ये ये टीचर की लिस्ट है जिनको आप कॉलेज में शिक्षक संस्था में अगर अपॉइंट कर देंगे तो ये जो एनसीटी का पांचवां जो नियम था वो पूरा हो जाएगा। तो यहां तक बात समझ आती है। तो इस इस बात को आधार मानते हुए जोधपुर हाई कोर्ट ने स्टे दे दिया। तो आपको 23 में जब स्टे मिला तो 23 में बच्चे वापस आ गए। और ये एक हाल Bikaner का ही नहीं था दोस्तों। एक चीज मैं यहां पर और बात आपको जरूरी बताना चाहता हूं कि एनसीटी जो है वो आईएएससी पूरे राजस्थान में दो कॉलेजेस हैं। पहला कॉलेज Ajmer है और दूसरा कॉलेज Bikaner है, जहां हर साल 400 बच्चा बीएड और एमएड को पढ़ करके निकलता है। तो अब इन दोनों ही कॉलेज की संस्था सेम एनसीटी के जो क्वेश्चंस थे वो सेम क्वेश्चन इन दोनों संस्थाओं से पूछे गए थे और इसी संस्थाओं के बेस के जो क्वेश्चन जो उन्होंने हाईकोर्ट में रिट लगाई उसके हिसाब से एक बार स्टे मिल गया और 23 और 24 में बीएड के बच्चे जो है इन्होंने एडमिशन ले लिया। लेकिन अभी भी अभी अगली हियरिंग 16 सितंबर की है इसी पांचवें विषय पे। ऑल्दो संस्था ने पहले चार सवाल का जवाब दिया कि आपका जो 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 प्रीमिसेस है वो अप्रूव्ड है, उसके डॉक्यूमेंटेशन है या नहीं है, जो भी इन्होंने इकट्ठा किया उसका जवाब दिया। लेकिन जो लास्ट क्वेश्चन था जिसमें ये कहा गया कि टीचर्स हैं या नहीं है, उनका टाइम टेबल क्या होगा, इसके बारे में अभी तक जो है वो एनसीटी को जवाब प्रॉपर नहीं दिया गया। हाँ, स्टे की जो डेट है उसकी अगली हियरिंग फिर आ गई है। दोस्तों ये एक ऐसा मैं आप लोगों को एक चक्रव्यूह बता रहा हूं कि आप अल्टीमेटली एनसीटी और कॉलेज संस्था के बीच में जो मारधाड़ चल रही है उसमें छात्रों का क्या नुकसान हो रहा है। दोस्तों इस साल एमएड के एडमिशन शुरू हो चुके हैं। एमएड के बच्चे कॉलेज के आर कॉलेज में आ रहे हैं एडमिशन लेने के लिए, लेकिन जो कॉलेज प्रशासन है उनके पास में अभी तक एनसीटी को जवाब देने के लिए आंसर नहीं है, बच्चों को सेटिस्फेक्शन जवाब देने के लिए आंसर नहीं है। आज वो बच्चे अगर एडमिशन लेते हैं और एनसीटी उनकी मान्यता खत्म कर देती है कॉलेज की, तो उन बच्चों का भविष्य क्या होगा। ऐसा ही बीएड में है, जो Ajmer ने भी अभी तक जो है वो हाई कोर्ट से स्टे ले रखा है। इसी तरह से Ajmer के बच्चों का भी भविष्य अंधकार में कह सकता हूं, क्योंकि अगर खुदा ना खास्ता एनसीटी ने इनको जो है वो मान्यता कैंसिल कर दी तो ये बच्चे कल को अगर अपनी डिग्री लेकर के कहीं जाएंगे और एनसीटी द्वारा अप्रूव्ड इनकी डिग्री नहीं होगी तो इनको नौकरी कौन देगा और बार-बार इनकी नौकरी पे क्वेश्चन मार्क लगा रहेगा। दोस्तों ये समस्या आप लोगों को बड़ी जो है वो ऐसी सी लग रही है कि मान्यता कैंसिल होने से, लेकिन आप उनकी सोचिए जब 300-400 बच्चा जो टॉप, जब आपकी जो है बीएड की परीक्षा होती है उसमें जो टॉप स्टूडेंट्स होते हैं वो इन दो कॉलेजेस में एडमिशन, गवर्नमेंट कॉलेजेस में एडमिशन लेते हैं। वो मतलब आप यूं कह लीजिए कि समाज की क्रीम होती है और उन बच्चों के भविष्य के साथ में खिलावड़, ये एक ऐसा बिंदु है जिसमें किसी को कोई माफी नहीं दी जा सकती। अब आप उल्टा चलिए कि बीएड कॉलेजेस में इस वक्त बयालीस तैयलीस टीचर्स की स्ट्रेंथ है और उसमें से जो आपको एनसीटी के हिसाब से क्वालिफाइड टीचर्स इतने कम है, लेकिन फिर भी उस कॉलेज में अगर आप बयालीस टीचर माने और साठ का या सत्तर का स्टाफ है तो आप प्रशासन ये नहीं देख रहा कि टीचर्स सिर्फ पढ़ाई के अलावा बहुत से और से काम कर रहे हैं, पढ़ाई नहीं करा पा रहे क्योंकि वो एनसीटी के नॉर्म्स में नहीं है, क्योंकि उनका जो पीरियड्स देने हैं वो एनसीटी को लिख करके नहीं भेज सकते क्योंकि वो क्वालिफाइड नहीं है। लेकिन कॉलेज में रह करके कॉलेज के दूसरे काम करते हैं, लेकिन पढ़ाने का काम उनका नहीं है। तो सरकार का इस तरफ ध्यान देना बहुत ही जरूरी है, क्योंकि आज इस ऐसा मौका है जब एक तरफ बच्चों का भविष्य खतरे में है, दूसरी तरफ जो सरकार है वो ये डिसाइड नहीं कर पा रही कि जो टीचर एक्सेस बैठे हैं उस कॉलेज में जो पढ़ा नहीं पा रहे, उनकी जगह जो कॉलेज प्रशासन ने जो क्वालिफाइड टीचर्स जो जगह जगह दूसरी जगहों पे बैठे हैं पूरे राजस्थान में, जो लिस्ट दी है उस लिस्ट को कैसे कंपाइल करें और इस कॉलेज की मान्यता को जो एनसीटी ने खत्म कर दी है बीएड और एमएड की, कैसे बचाएं। हमारे डायरेक्टर साहब आशीष मोदी जी इस दिशा में उचित कर, कार्रवाई करेंगे और कदम लेंगे जल्दी से जल्दी, क्योंकि एमएड कॉलेज की जो इस महीने सितंबर जो है इनका लास्ट एडमिशन का महीना है, अगर बच्चे नहीं आते तो ये मान्यता भी खत्म हो जाएगी। और इसके साथ साथ में ये जो कॉलेज इतना पुराना है, ये कॉलेज देश में आज़ादी से पहले का है और Bikaner जिस पढ़ाई के लिए जाना जाता है उस पढ़ाई का सिरमौर है। अगर इसकी मान्यता खराब होती है, मान्यता खत्म होती है, तो हर Bikaner वासी के लिए ये बहुत बड़ी शर्म की बात होगी। दोस्तों, मैं ये चाहूंगा कि ये वीडियो देख करके हर Bikaner वासी अपना कमेंट प्रशासन तक पहुंचाए, ताकि हमारा जो Bikaner में पढ़ाई का सिरमौर इस बीएड कॉलेज आईएससी है वो हम लोग बचा सकें और Bikaner की मान्यता बचा सकें। क्योंकि टीचर्स एक्सेस टीचर्स हैं, उनको लेना, उनको जो है उनकी जगह पर दूसरे टीचर्स को लेना, उनको कहीं एडजस्ट करना प्रशासन के लिए इस वक्त बहुत बड़ा जो है वो एक चैलेंज बना हुआ है। और मैं उम्मीद करता हूं कि मेरे इस आज की इस वीडियो के द्वारा प्रशासन को डेफिनेटली कोई ऐसा कुछ कदम उठाने के लिए मजबूर होना पड़ेगा जिससे Bikaner की जनता बेनिफिटेड हो। Thank you, thank you very much दोस्तों, थैंक यू वेरी मच।